हेलो एब्रिवान मैं हूँ सोहल और आप देख रहे हैं स्पोर्स लाइब तो आज हम बात करने वाले हैं एस्या कप दौजार पचीस के बारे में यह दोस्तों एस्या कप दौजार पचीस को लेकर बेहदी बड़ी अपडेट निकल के आ रहा है जैं दोस्तों कहां पर होने वाला है एस्या कप दौजार पचीस कब और कितने बज़े से सुरू होगा सबी मुकाबले इसके लेकर बेहदी बड़ी अपडेट है दोस्तों इनी बड़ी खबरों के बारे में आगे चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में लेकिन इस से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली पर आए हैं तो हमारा चैनल जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें क्योंकि क्रिकेट से जुड़ी हर एक छोटी बड़ी अप टेट है हlak है कि आई ला ये estimate जोगिरोंडी फार्मेट में न वाला है है इससे पहले जब य मिद्री सर्सेया कब दो सब्सक्राइब हुआ दोल यो कि साल 2022 को भाना फ्लीट को लाई द कर दोलडा होग चाहिए होस्ट लोटने वाला जो सबसे बड़ा बदला हुआ है वह है टीमों के संख्या के जिए दोस्तों बता दे कि एस्या कप में एस्पेसली मैंस में ही हिस्सा लेती थी लेकिन अब यानि कि एस्या कप दर पचीस में कुल आठ टीमें खेलते हुई नजर आने वाली है जिए दोस्तों पांच टीमें कं पाकिस्तान, बंगलादेश, सिर्लांका और अफगनिस्तान इसकी आलावा तीन टीमें जोगी कुल फाइंग खेलकर आएगी और बता दे कि इन सभी आठ टीमों को दो ग्रूपों में बाट दिया जाएगा और इसके बाद ग्रूप के बाद खेला जाएगा सुपर फोर मु पाकिस्तान खोला है यवार सुरू हो सकता है तो इस कारएगा जिसक्तान को मुखे एक कमाल हूने वाला है और अब देखने वाला होगे टीम इडिया कौन कप्तान होते क्या हो रोहिश सर्वाही कप्तान रहेंगे टीम इडिया का एसिया कप्ताव 25 में या फिर हार्दिक पंडे केप्टेन सी करते हुए नजर आएंगे क्या बिराट को ली खेलेंगे या नहीं खेलेंगे इस पर भी बड़ी बड़ा सवाल है तो दोस्तों यह सबी सवाल का जवाब मिला गया एसिया काप दरब पचीस पे दोस्तों तब तक मिलते हम आपको